हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का 21 चैप्टर जिसका नाम है there is the key of the kingdom ये हम करेंगे, इसको मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा हिंदी में, फिर इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन दूँगा, ठीक है? इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक देखो। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। एंड इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिए हैं। अगर आप नहीं देखे तो देख लो। एंड इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे बाकी वीडियोस भी मिल जाएँगे ओके चलो अभी स्टार्ट करते देखते हैं क्या है बच्चों। यहाँ पे देखो क्या है। There is the key of the kingdom देखो यहाँ पे देर मतलब क्या होता है बच्चों? वहाँ की मतलब बच्चों चाबी। किंगडम मतलब राज्य, ठीक है? क्या बोला है कि वहाँ राज्य की चाबी है, ठीक है? कुंजी है। चलो देखते हैं यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पे देखो। देखो बच्चों, मैं आपको बता दूँ ये पोएम में क्या है। देखो, पोएम में आपको ना जो चीजें बड़ी है उसको ऐसे लाइन से लिखे, बड़ी फिर उससे छोटी, उससे छोटी, उससे छोटी। और देखो सेकंड पैराग्राफ में आपको क्या है, फिर छोटी से बड़ी आपको दिया गया है। देखो छोटी फिर उससे बड़ी जो चीज है उससे बड़ी, ऐसे लाइन में लिखा हुआ है। चलो भी पढ़ते हैं, आपको मालूम पड़ जाएगा। देखो यहाँ पे क्या है, देखो there is the key of the kingdom. Key मतलब बच्चों चाबी, किंगडम मतलब राज्य, मतलब कि वहाँ राज्य की चाबी है। फिर देखो क्या है, in that kingdom there is a city. Kingdom मतलब बच्चों राज्य, सिटी मतलब शहर। क्या बोला है कि उस राज्य में, उस किंगडम में एक शहर है। फिर देखो आगे क्या है, in that city there is a town. City मतलब बच्चों शहर, टाउन मतलब क्या होता है बच्चों कस्बा या तो गाँव। क्या बोला है कि उस शहर में एक कस्बा है या तो आप बोल सकते हो गाँव है। आगे देखो क्या है, in that town there is a street. Town मतलब बच्चों आपको बताया हूं कस्बा, स्ट्रीट मतलब बच्चों सड़क। क्या बोला है कि उस कस्बे में, उस गांव में एक सड़क है, ठीक है। आगे देखो क्या है, in that street there is a lane. Street मतलब बच्चों सड़क, लेन मतलब रास्ता। क्या बोला है कि उस सड़क में एक रास्ता है। आगे देखो क्या है, in that lane there is a yard. Lane मतलब बच्चों आपको बताया हूं रास्ता। तो क्या बोले है कि देखो, और यार्ड मतलब बच्चों एक खाली मैदान, ठीक है। तो क्या बोला है यहाँ पे कि वो लेन में एक खाली मैदान है, ठीक है, एक यार्ड है। In that yard there is a house. Yard मतलब बच्चों आपको मैंने बताया है क्या, यार्ड मतलब मैदान, हाउस मतलब बच्चों घर। तो क्या इन मतलब क्या होता है बच्चों, में होता है, ठीक है। क्या बोला है कि और उस मैदान में एक घर है। In that house there is a room. House मतलब बच्चों घर, रूम मतलब कमरा। क्या बोला है कि उस घर में एक कमरा है। In that room there is a bed. Room मतलब बच्चों कमरा, बेड मतलब पलंग। क्या बोला है कि उस कमरे में एक पलंग है।
On that bed there is a basket. Bed मतलब बच्चों क्या होता है? पलंग। बास्केट मतलब बच्चों आप क्या बोल सकते हो? टोकरी, ठीक है। क्या बोला है कि वो जो बेड है, जो पलंग है, उस पर एक टोकरी है। In that basket there are some flowers. Basket मतलब बच्चों टोकरी, सम मतलब कुछ, फ्लावर्स मतलब फूल। क्या बोला है कि उस टोकरी में कुछ फूल है, ठीक है। तो देखो बच्चों हमें यहाँ से कैसे, पहले यहाँ पे देखो राज्य है, फिर देखो उस राज्य में एक शहर बोला है, फिर शहर में एक कस्बा है, फिर उस कस्बे में एक सड़क है, फिर उस सड़क में एक रास्ता है, उस रास्ते में एक खाली मैदान है, फिर उस मैदान में एक घर है, उस घर में एक कमरा है, उस कमरे में एक पलंग है, उस पलंग पे एक टोकरी है और उस टोकरी में कुछ फूल है। तो देखो ऐसे पहले बड़ा राज्य, शहर, कस्बा ऐसे करके देखो छोटा गया है, ठीक है। अभी आगे देखो, आगे यहाँ से आपको छोटे से बड़ा बताया हुआ है, ठीक है। चलो पढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। पहला देखो क्या है, flowers in the basket. Flowers मतलब बच्चों फूल, बास्केट मतलब टोकरी, मतलब कि फूल टोकरी में। फिर क्या है देखो, बास्केट ऑन द बेड. फिर देखो क्या है, बास्केट मतलब बच्चों टोकरी, बेड मतलब पलंग, मतलब कि जो ये टोकरी है वो पलंग पर। Bed in the room, bed मतलब बच्चों पलंग, रूम मतलब कमरा, मतलब कि बच्चों पलंग कमरे में। Room in the house, room मतलब बच्चों कमरा, हाउस मतलब घर, मतलब कि बच्चों कमरा घर में। House in the yard, house मतलब बच्चों घर, यार्ड मतलब मैदान। तो क्या बोला है कि घर मैदान में, yard in the lane, yard मतलब बच्चों मैदान, लेन मतलब रास्ता, मतलब कि ये जो यार्ड है, ये मैदान है, ये रास्ते में। Lane in the street, lane जो ये रास्ता है ये कहाँ पर है बच्चों? ये स्ट्रीट मतलब सड़क, ये सड़क के में है, ठीक है। Street in the town, street जो है सड़क, टाउन मतलब बच्चों कस्बा है। ये जो सड़क है कहाँ पे है? कस्बे में है, गांव में है। आगे देखो क्या है, town in the city, town जो है कस्बा, ये कहाँ पर है? देखो सिटी मतलब शहर, क्या है? टाउन मतलब शहर में है, ठीक है। City in the kingdom, city मतलब शहर, किंगडम मतलब राज्य। सिटी कहाँ पर है? राज्य में है, किंगडम में है। And this is the key of the kingdom, key मतलब बच्चों चाबी, किंगडम मतलब राज्य। और क्या बोला है कि ये राज्य की चाबी है। देखो यहाँ पे आपको चाबी दिखाया हुआ है, ठीक है। तो बच्चों देखो यहाँ पे हमें छोटे से बड़ा बताया हुआ है। कैसे देखो, पहले देखो आपको क्या हुआ है, टोकरी, देखो फूल टोकरी में है और टोकरी आ, किस पे है? पलंग पे है। फिर पलंग देखो कमरे में है, फिर कमरा देखो घर में है, फिर घर देखो मैदान में है, मैदान कहाँ पर है? रास्ते में है। और रास्ता कहाँ पर है? सड़क पे में है। और सड़क कहाँ है? कस्बे में है। कस्बा कहाँ है? जो गांव वो कहाँ है? वो शहर में है। और शहर कहाँ है? राज्य में है। तो देखो ऐसे छोटे से बड़ा हुआ है। ओके बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी मैं आपको इसके क्वेश्चन दूंगा, ठीक है। तो आप पेंसिल और बुक लेके बैठ जाओ, फटाफट लिख लो, मैंने आपके लिए लिख के रखा है। चलो अभी स्टार्ट करते हैं।
तो देखो बच्चों, यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख के रखा है। देखो यहाँ पे क्या है, चैप्टर का नाम क्या है, there is the key of the kingdom, ठीक है। पहला क्या है देखो, list all the things mention in the poem in two ways. मतलब बच्चों जो भी आपको चीज़ें दी गई है चैप्टर में उसको दो तरीके से आपको बताना है। पहला क्या है देखो, from the smallest to the biggest, मतलब छोटे से बड़ा जो है, जो बड़ी चीज़ें हैं उसको आपको पहले लिखना है, छोटे से पहले आपको शुरू करना है। तो देखो बच्चों, सबसे पहले क्या है, सबसे छोटा क्या, फ्लावर। फ्लावर मतलब बच्चों फूल, उससे छोटा क्या है देखो, सॉरी उससे बड़ा क्या है देखो बच्चों, हमें छोटे से बड़ा करना है ना। फ्लावर मतलब फूल, उससे बड़ा क्या है बास्केट, फिर उससे बड़ा क्या है बेड, फिर उससे बड़ा है रूम, रूम से बड़ा है हाउस, हाउस से बड़ा है यार्ड, फिर उससे बड़ा है लेन, फिर है स्ट्रीट, फिर है टाउन, फिर सिटी, फिर किंगडम। मतलब बच्चों देखो फूल, फूल के बाद टोकरी, टोकरी के बाद क्या है बेड मतलब पलंग, उसके बाद क्या है, उसके बाद है कमरा, फिर है घर, फिर मैदान, फिर रास्ता, फिर सड़क, फिर बच्चों कस्बा, फिर शहर, फिर राज्य, ठीक है। Then आपको देखो बच्चों बी में क्या है, बी में है from the biggest to the smallest, मतलब बच्चों बड़े से आपको छोटा लिखना है, ठीक है। सबसे बड़ा क्या है देखो, पहले किंगडम, फिर है सिटी, फिर है आपको town, street, lane, yard, house, room, bed, basket and the flowers, ठीक है। इसका देखो एकदम उल्टा लिखना है आपको। पहले देखो हमने यहाँ पे छोटे से बड़ा लिखा था, यहाँ पे हमको बड़े से छोटा लिखना है, ठीक है। तो देखो कैसे है, राज्य है, फिर शहर है, फिर कस्बा है, फिर सड़क है, फिर रास्ता है, फिर मैदान है, फिर घर है, फिर उसके बाद उसके अंदर है क्या है, कमरा है, उसके अंदर पलंग है, उसके अंदर एक टोकरी है, टोकरी के अंदर फूल है, ठीक है। आगे चलो अभी आगे देखते हैं आपको आगे क्या दिया हुआ है। यहाँ पे देखो आपको सेकंड में क्या दिया हुआ है, सेकंड है आपका put the following chains in the proper order, you may start from the smallest और द बिगेस्ट. देखो बच्चों यहाँ पे हमें क्या बोला है, यहाँ पे हमें बोला है कि ये सब जो है इनको सही ऑर्डर में सही तरीके से लगाओ। आप इसको बड़े से छोटा या तो छोटे से बड़ा शुरू कर सकते हैं। मैंने आपको बच्चों दोनों दिया है, ठीक है, आप दोनों में से एक लिख सकते हो, ओके, या आप चाहो तो दोनों लिख लो। देखो पहला क्या है, shirt, car, man, pocket, highway, ठीक है। शर्ट मतलब बच्चों जो पहनते हैं, कार मतलब गाड़ी, मैन मतलब आदमी, पॉकेट मतलब बच्चों जेब, ये है आपका हाईवे, फिर है पेन मतलब कलम। तो देखो बच्चों हमने पहले छोटे से बड़ा लिखा है, स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट। तो देखो सबसे छोटा क्या आएगा, पेन, एक कलम वो सबसे छोटी है, फिर पॉकेट जो जेब है वो पेन से बड़ी है, फिर है शर्ट, शर्ट जो है जो कपड़ा पहनते हैं वो पॉकेट उससे ये शर्ट है पॉकेट से बड़ी है, फिर उससे बड़ा कौन है, मैन मतलब आदमी जो रहता है वो देखो शर्ट से बड़ा है, फिर कार, कार मतलब बच्चों गाड़ी, जो गाड़ी है वो आदमी से बड़ी है, फिर क्या है हाईवे, हाईवे मतलब बच्चों जिस पे गाड़ी चलती है हाईवे, वो गाड़ी से बड़ा है। तो देखो यहाँ से हो गया छोटे से बड़ा।
अभी हम लिखते हैं बड़े से छोटा, बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट। तो देखो बच्चों इसका उल्टा आएगा, क्योंकि देखो हमने यहाँ से छोटे से बड़ा लिखा था तो बड़े से छोटा उल्टा जाएगा। कैसे है देखो, highway, car, man, shirt, pocket, pen, ठीक है। मतलब बच्चों एक हाईवे जो बहुत बड़ा रास्ता है वो, उस पर क्या है, एक कार है, फिर कार देखो कार के बाद उससे छोटा, उससे छोटा कौन आएगा, आदमी आएगा, उससे छोटा है कपड़ा, उससे छोटा ही है जेब, उससे छोटी है कलम, ठीक है। आगे चलो अभी आगे देखते हैं। सेकंड में आपको क्या दिया हुआ है, seeds, container, house, kitchen, dried chilli. Seed मतलब बच्चों बीज, कंटेनर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो एक बक्सा, हाउस मतलब बच्चों घर, किचन मतलब रसोई घर, ड्राइड चिली मतलब सूखी मिर्च। हम शुरू करेंगे स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट, मतलब बच्चों हम शुरू करेंगे छोटे से बड़ा। सबसे छोटा क्या है देखो, सीड मतलब बीज, बीज सबसे छोटा है। फिर उससे बड़ा क्या है, ड्राइड चिली मतलब सूखी मिर्च उससे बड़ी है। फिर कंटेनर मतलब बच्चों बक्सा उससे बड़ा है। फिर उससे बड़ा क्या है, किचन मतलब रसोई घर, उससे बड़ा क्या है, हाउस मतलब घर, ठीक है। अभी देखो हम बड़े से छोटा लिखेंगे मतलब बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट, तो ये उल्टा जाएगा। पहले क्या आएगा, सबसे बड़ा हाउस मतलब घर, उससे बड़ा क्या है, सॉरी पहले आएगा आपका हाउस मतलब घर, फिर उससे छोटा क्या है, हम बड़े से छोटे जा रहे हैं ना, तो हाउस है, उससे छोटा क्या रहेगा, किचन मतलब रसोई घर, उससे छोटा क्या है, कंटेनर मतलब बच्चों एक बक्सा जो है वो है। फिर उससे छोटा क्या रहेगा, ड्राइड चिली मतलब बच्चों सूखी मिर्च, उससे छोटा क्या है, सीड्स मतलब बीज, ठीक है। आगे चलो आगे देखते हैं। यहाँ पे आपको देखो थर्ड में क्या दिया हुआ है, यहाँ पे देखो आपको थर्ड में क्या है, letters, word, book shop, story, story book, paragraph, sentence. तो यहाँ पे बच्चों देखो लेटर, लेटर मतलब बच्चों क्या होता है, ए बी सी डी जो है ना, हम ए को लेटर बोलते हैं। वर्ड मतलब क्या होता है बच्चों, वर्ड मतलब होता है शब्द। जैसे कि कोई भी हम जैसे बोलेंगे आ, कार हो गया, इसको हम वर्ड बोलेंगे, या तो हो गया जैसे कि किचन, इसको हम वर्ड बोलेंगे, ठीक है। इसको हम वर्ड बोलते हैं मतलब शब्द, जिसको हिंदी में बोलते हैं। बुक शॉप मतलब बच्चों किताब की दुकान, दुकान, स्टोरी मतलब बच्चों कहानी, स्टोरी बुक मतलब बच्चों कहानी की किताब, पैराग्राफ मतलब बच्चों जैसे कि आ, कोई भी एक सेंटेंस बड़ा जब रहता है, कंप्लीट होता है, उसको हम पैराग्राफ बोलते हैं। ओके, सेंटेंस मतलब बच्चों वाक्य, ठीक है। अब चलो हम शुरू करते हैं। हम क्या करेंगे, स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट मतलब हम छोटे से बड़ा करेंगे। तो देखते हैं पहला क्या है, पहले आएगा आपका लेटर। लेटर मतलब बच्चों वो ये जो एक बी सी डी जो रहता है, ए को हम लेटर बोलते हैं, बी को भी लेटर बोलते हैं, जो एक एक रहता है उसको हम लेटर बोलते हैं। पहले वो आएगा, फिर वर्ड। वर्ड मतलब बच्चों शब्द, जैसे कि बहुत सारे लेटर मिलके एक वर्ड बनते हैं जिसको हम शब्द बोलते हैं, वो रहेगा। उसके बाद फिर क्या रहेगा, सेंटेंस, उससे बड़ा क्या रहेगा, वाक्य, फिर उससे बड़ा पैराग्राफ, ठीक है। उससे बड़ा क्या रहेगा, स्टोरी मतलब कहानी, उससे बड़ी क्या रहेगी देखो बच्चों स्टोरी बुक मतलब कहानी की किताब, फिर उससे बड़ी क्या है, बुक शॉप मतलब बच्चों जो किताब की दुकान है वो, ठीक है। आगे देखो क्या है, बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट मतलब बच्चों बड़े से छोटा। अभी हम बड़े से छोटा लिखेंगे तो इसका उल्टा आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। देखो हम शुरू करेंगे इससे, क्या है देखो बुक शॉप मतलब किताब की दुकान, स्टोरी बुक मतलब बच्चों कहानी की किताब, स्टोरी मतलब कहानी, उसके अंदर देखो फिर पैराग्राफ है, फिर सेंटेंस मतलब वाक्य है, फिर वर्ड है मतलब शब्द है, फिर लेटर है, ठीक है। आगे अभी देखते हैं, आगे यहाँ पे देखो आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पे आपको फोर्थ में है टेल, टेल मतलब बच्चों पूंछ, हेयर मतलब बाल, माउंटेन मतलब बच्चों क्या पहाड़, केव मतलब बच्चों क्या रहेगा गुफा, बेयर मतलब भालू। तो अभी हम क्या करेंगे, हम स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट मतलब हम छोटे से बड़ा लिखेंगे, ठीक है। सबसे छोटा क्या रहेगा हेयर, हेयर मतलब बच्चों बाल, बाल सबसे छोटा है, फिर टेल, उससे बड़ी क्या है पूंछ, फिर उससे बड़ा क्या है, है बेयर, बेयर पूंछ से बड़ा है, फिर पूंछ से बड़ा क्या है केव मतलब गुफा, उससे बड़ा क्या है माउंटेन मतलब पहाड़, ठीक है बच्चों। अब हम जाते हैं बड़े से छोटा लिखने, ठीक है, बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट। इसमें देखो आपको पहला क्या आएगा माउंटेन मतलब पहाड़, उससे बड़ा क्या है सॉरी उससे छोटा क्या है केव मतलब गुफा, उससे छोटा क्या है बेर मतलब भालू, उससे छोटा क्या है टेल मतलब पूंछ, फिर उससे छोटा क्या है हेयर मतलब बाल, ठीक है। आगे चलो अभी आगे देखते हैं, यहाँ पे देखो आपको फिफ्थ में क्या दिया हुआ है, फिफ्थ में आपको दिया हुआ है grain of corn, field, plant, stalk, ear of corn. Grain of corn मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि जो बीज रहता है इसका कॉर्न मतलब बच्चों भुट्टा, जो भुट्टे का दाना रहता है वो, फील्ड मतलब खेत, प्लांट मतलब बच्चों क्या होता है पौधा, स्टॉक मतलब बच्चों डंठल, ईयर ऑफ कॉर्न मतलब बच्चों देखो जो भुट्टे का जो पौधा रहता है उसमें बहुत सारे जो कॉर्न रहते हैं भुट्टे, उसको हम ईयर बोलते हैं, जो भुट्टा रहता है उसको बोलते हैं हम, वो जो भुट्टे का पेड़ है उसके हम कान बोलते हैं, मतलब ईयर ऑफ कॉर्न, ठीक है। आगे क्या है देखो, अभी हमने पहले छोटे से इसको बड़ा लिखेंगे, ठीक है, स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट। तो सबसे छोटा क्या रहेगा देखो ग्रेन ऑफ कॉर्न मतलब कि बच्चों जो भुट्टा है उसका दाना वो सबसे छोटा है। फिर क्या है ईयर ऑफ कॉर्न मतलब बच्चों जो पूरा भुट्टा पेड़ पौधे पे लटकता है उसको हम ईयर ऑफ कॉर्न बोलते हैं, ये भुट्टे के दाने से बड़ा है। उसके बाद क्या है स्टॉक, स्टॉक मतलब बच्चों डंठल जिसपे बहुत सारे भुट्टे लगे रहते हैं वो उससे बड़ा है। फिर क्या प्लांट मतलब पेड़ उससे बड़ा है। फिर क्या रहेगा आखिरी में फील्ड मतलब खेत, ठीक है बच्चों, खेत सबसे बड़ा है, मैदान। आगे देखो अभी हम क्या करेंगे बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट, अभी हम बड़े से छोटे पे आएंगे, ठीक है। तो सबसे बड़ा क्या रहेगा फील्ड मतलब खेत, उससे बड़ा क्या, सॉरी उससे छोटा क्या रहेगा प्लांट मतलब बच्चों पौधा, पौधा, फिर उससे छोटा क्या रहेगा स्टॉक मतलब डंठल, उससे छोटा ईयर ऑफ कॉर्न मतलब जो डंठल पे जो भुट्टा लगा रहता है वो, फिर जो मकई जिसको हम बोलते हैं ग्रेन ऑफ कॉर्न मतलब बच्चों जो दाना है भुट्टे का वो, ठीक है। यहाँ पे हो गया ये। अभी आगे देखते हैं थर्ड में देखो आपको क्या दिया हुआ है, थर्ड में यहाँ पे आपको दिया हुआ है read the instructions and write other words related to the given words. मतलब बच्चों ये जहाँ जो भी आपको यहाँ पे जानकारी दी गई हुई है उसको पढ़ो और उससे जो आपको जानकारी लिखने के लिए बोला है उसको लिखो आप, ठीक है। आगे देखो क्या है पहला किंगडम, किंगडम मतलब बच्चों राज्य। हमको क्या बोला है write the other words that begins with K, मतलब बच्चों हमें कुछ और ऐसे शब्द लिखने हैं जो के से स्टार्ट होते हैं, शुरू होते हैं। तो आंसर में क्या है देखो नाइट नाइट हो गया मतलब बच्चों क्या? सैनिक। देखो ये के से शुरू हो रहा है, फिर किंग मतलब राजा, ये भी के से शुरू हो रहा है। की मतलब चाबी, ये भी के से शुरू हो रहा है। फिर काइट हो गया मतलब बच्चों पतंग। देखो सब के जितने भी है सब के से स्टार्ट हो रहे हैं। देखो काइट मतलब पतंग, काइंडनेस मतलब बच्चों अच्छाई, किचन मतलब रसोई घर, किटन मतलब बच्चों बिल्ली के बच्चे, नाइफ मतलब क्या होता है बच्चों चाकू, नॉक मतलब खटखटाना दरवाजे पे जो करते हैं। देखो सब के से शुरू हो रहे हैं, ऐसे लिखना है। आपको अगर और भी वर्ड मालूम है तो आप लिख सकते हो। ओके, सेकंड में देखो आपको क्या दिया हुआ है, सिटी। सिटी मतलब बच्चों क्या होता है, शहर। तो हमें यहाँ पे क्या बोला है, देखो list the occupations of the people in a city at least ten. क्या बोला है कि हमको जो लोग जो शहर में काम करते हैं वो हमको लिखना है, कम से कम दस लिखना है, ठीक है। तो देखो मैंने क्या लिखा है, टीचर। देखो बच्चों एक टीचर मतलब जो शिक्षक शिक्षक होते हैं जो पढ़ाते हैं वो, फिर डॉक्टर, डॉक्टर आपको मालूम है जो इलाज करते हैं वो हो गए, ये सब काम जो अलग अलग लोग करते हैं वो है। फायर फाइटर मतलब बच्चों आग बुझाने वाले जो रहते हैं वो, स्वीपर मतलब बच्चों जो सफाई करने वाले रहते हैं वो, ग्रोसर मतलब बच्चों जो बनिया जो दुकान पे रहते हैं वो, राशन की दुकान पे, केमिस्ट मतलब बच्चों जो दवाई देते हैं वो, ड्राइवर मतलब बच्चों जो गाड़ी चलाते हैं वो, कंडक्टर जो बस में रहते हैं, देखो आपके बस में भी देखो रहेंगे जो बच्चों को उतारते हैं और चढ़ाते हैं वो, सेल्समैन मतलब बच्चों जो सामान बेचते हैं, इंजीनियर मतलब जो चीज़ें बनाते हैं, ठीक है। आगे देखो थर्ड में क्या है, टाउन। टाउन मतलब बच्चों कस्बा गांव जिसको हम बोलते हैं। इसमें क्या है देखो, list different kinds of buildings that we see in a town, example library, hospital. मतलब बच्चों हमको क्या बोला है कि अलग अलग तरीके की जो बिल्डिंग है, जो मकान है, जो हम देखते हैं एक टाउन में, एक कस्बे में, वो हमें बताना है। जैसे एग्जांपल दिया है लाइब्रेरी और हॉस्पिटल, मतलब बच्चों अस्पताल और लाइब्रेरी, ये हमें दिया हुआ है, ऐसे हमें लिखना है, ठीक है। आंसर क्या है देखो, ऑफिसेज मतलब बच्चों ऑफिस जहाँ पे काम करते हैं, होम्स मतलब घर, स्कूल मतलब बच्चों स्कूल जहाँ पे पढ़ाई करने जाते हैं, चर्चेज मतलब बच्चों क्रिश्चियन लोग के जो धार्मिक स्थल रहते हैं वो, टेम्पल मतलब मंदिर, थिएटर मतलब बच्चों जहाँ पे मूवी देखते हैं वो, बैंक्स मतलब जहाँ पे हम पैसा रखते हैं जमा करते हैं वो। तो ये अलग अलग तरीके की बिल्डिंग हो गई, मकान हो गए जो शहर में हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। आगे चलो आगे देखते हैं। अभी फोर्थ में क्या दिया है आपको, फोर्थ में है आपको स्ट्रीट मतलब सड़क। क्या है, write other words with a similar meaning, मतलब बच्चों कि आपको और भी शब्द लिखने लिखने हैं जिसका मतलब सेम रहे। स्ट्रीट देखो ये सब जो वर्ड है मैंने लिखा है, इसका मतलब सड़क होता है। क्या है, लेन, रोड, पाथ, एवेन्यू, ये सब का मतलब एक ही है। यहाँ पे देखो अभी आपको फिफ्थ में क्या दिया हुआ है, यहाँ पे देखो क्या है, लेन। लेन मतलब बच्चों रास्ता। राइट, क्या बोला है, write a few real और इमेजिनरी नेम्स ऑफ लेन्स, मतलब बच्चों आपको क्या बोला है कि जो रास्ते के नाम हैं या तो असली में या तो आप अपने हिसाब से सोचकर लिख सकते हो अपने मन के रास्ते के नाम, ठीक है।
फॉर एग्जांपल पार्क लेन, तो यहाँ पे आपको एग्जांपल दिया हो। जैसे देखो ना बच्चों, रास्ते का नाम रहता है स्वामी विवेकानंद मार्ग, ऐसे करके रहता है, वैसे आपको ऐसे यहाँ पे रास्ते के नाम लिखने हैं। तो देखो पहला क्या है, गुलमोहर लेन, फिर क्या है स्पाइस लेन, फिर क्या है गोल मंदिर लेन, फिर क्या है क्रैकर्स लेन। ये ऐसे अलग अलग, अगर आपको और भी मालूम है तो और भी आप लिख सकते हो। ओके, सिक्स में देखो आपको क्या दिया हुआ है, यार्ड। यार्ड मतलब बच्चों मैदान, ओके, जो घर के पास रहता है वो। Mention different locations for the yard of a house, for example on all sides to the left etcetera. यहाँ पे क्या बोला है कि जो ये यार्ड है बच्चों, जो ये मैदान रहता है, ये घर के कौन-कौन से साइड रहते हैं, कौन-कौन सी लोकेशन पे रहता है, वो आपको लिखना है। देखो यहाँ पे आपको एग्जांपल दिया है कि सब तरफ या तो सिर्फ लेफ्ट में, मतलब कि सिर्फ बाएँ में, ऐसे आपको लिखना है। तो आंसर में देखो क्या है, ओनली इन द फ्रंट, मतलब जो मैदान है सिर्फ घर के सामने है, ओनली एट द बैक सिर्फ घर के पीछे है, ऑन द राइट या तो दाईं तरफ है, ठीक है। आगे देखो सेवेंथ में क्या है, सेवेंथ में हाउस। हाउस मतलब बच्चों घर। इसके बारे में क्या है, list some of the things that you find in every house, मतलब बच्चों कुछ ऐसी चीज़ों का नाम बताओ जो आप हर घर में पाते हो। तो आंसर क्या है देखो, रेफ्रिजरेटर मतलब बच्चों जो फ्रिज है वो, टेबल मतलब बच्चों जो जिसमें हम कुछ लिखते हैं या तो खाना खाते हैं वो, चेयर मतलब बच्चों कुर्सी, कबर्ड मतलब बच्चों जिसमें हम कपड़े ये सब रखते हैं वो, बेड मतलब बच्चों पलंग, लाइट्स मतलब जो बल्ब ये सब हो गया, टेलीविज़न मतलब टीवी, ठीक है। तो ये सब अलग-अलग चीज़ें जो हर घर में पाई जाती हैं। ओके, आगे चलो, आगे देखते हैं आगे क्या है। यहाँ पे देखो आपको क्या दिया हुआ है, क्या है देखो एट क्या है, रूम। रूम मतलब कमरा। Write names of different types of rooms, मतलब बच्चों अलग-अलग कमरे के जो नाम है वो आपको लिखना है। तो देखो क्या है, लिविंग रूम मतलब बच्चों जिसमें बैठते हैं, जो हॉल आप बोल सकते हो, बेडरूम मतलब बच्चों जिसमें हम सोते हैं, जो हमारे सोने का कमरा होता है, डाइनिंग रूम मतलब बच्चों जिसमें हम खाना ये सब खाते हैं, किचन मतलब बच्चों रसोई घर, हॉल, बाथरूम। बाथरूम मतलब बच्चों क्या होता है जिसमें हम नहाते हैं ये सब, उसको हम बोलते हैं बाथरूम, ठीक है। आगे चलो, आगे देखते हैं नाइन्थ में क्या है, बेड। बेड मतलब बच्चों पलंग। क्या बोला है, make meaningful words by joining this word to the words given here. मतलब बच्चों क्या बोला है आपको कि आपको कुछ शब्द बनाने हैं जोड़कर, कौन सा शब्द जोड़कर, बेड, इन सब शब्दों के साथ, इन सब वर्ड के साथ साथ जोड़कर। क्या है, पहला क्या है देखो, बग। बग मतलब बच्चों देखो बग हो गया, फिर रूम हो गया, फिर कवर हो गया, फिर शीट हो गया, रिवर हो गया, टाइम हो गया, फ्लावर। तो देखो इसके साथ हमको बेड है वो वर्ड जोड़ के बनाना है। तो देखो पहला क्या है, बेड बग मतलब बच्चों खटमल, ठीक है, ये एक वर्ड बन रहा है। फिर रूम के साथ हम जोड़ेंगे बेड, क्या हो जाएगा, बेड रूम मतलब कमरा। फिर कवर के साथ अगर हम जोड़ेंगे क्या हो जाएगा, बेड कवर मतलब बच्चों बेड का जो कवर रहता है। फिर शीट के साथ हम जोड़ेंगे तो बेड शीट मतलब बच्चों जो चादर हम बिछाते हैं। फिर रिवर के साथ अगर हम बेड जोड़ेंगे बन जाएगा रिवर बेड मतलब बच्चों नदी का किनारा। फिर टाइम के साथ अगर हम जोड़ेंगे बेड को तो क्या बन जाएगा, बेड टाइम मतलब सोने का टाइम। फ्लावर के साथ अगर हम जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, फ्लावर बेड मतलब बच्चों जो आप फूलदानी बोल सकते हो, मतलब जो फूल एक साथ लगे रहते हैं लाइन में उसको हम फ्लावर बेड बोलते हैं। ओके, टेंथ क्या है देखो आपको बास्केट, बास्केट मतलब बच्चों टोकरी। क्या यहाँ पे बोला है? List things you can put in the basket, मतलब बच्चों ऐसी चीज़ें बताओ जो आप टोकरी के अंदर रख सकते हो। आंसर में क्या है? Fruits, flowers, vegetables, groceries, toys. तो हम बास्केट में कौन-कौन सी चीज़ें रख सकते हैं बच्चों? फल हो गया, फिर क्या हो गया, फिर फूल हो गया, फिर हो गया सब्जी हो गई, फिर ग्रोसरीज मतलब खाने का सामान, फिर खिलौने, ठीक है। अभी आखिर आगे देखो आपको इलेवेंथ में क्या दिया हुआ है? फ्लावर्स। फ्लावर्स मतलब बच्चों फूल। इसमें क्या बोला है? Write the names of different kinds of flowers, मतलब बच्चों अलग-अलग जो तरी अलग-अलग किस्म के जो फूल होते हैं उनके नाम बताओ। देखो मैंने नाम लिखा है, क्या है? रोज़ हो गया, सनफ्लावर हो गया, लिली हो गया, मोगरा हो गया, चमेली, ये अलग-अलग फूलों के नाम हैं, ठीक है। अगर आप चाहते हो तो आप इसको इंटरनेट पे सर्च करके देख सकते हो। जैसे ये हो गया रोज़ बच्चों बच्चों गुला, गुलाब का फूल हो गया, ये है सूरजमुखी, लिली, मोगरा, चमेली, ये सब आप देख सकते हो, ठीक है। ओके, चलो अभी आगे देखते हैं आगे क्या है। तो देखो बच्चों यहाँ पे हमें लास्ट में क्या है, फोर्थ क्या है, using your imagination make similar chains of three to five related things and list them according to their size. Write each of the things can be found, write where each of this things can be found. क्या बोला बच्चों कि ये जानकारी जो है इसे इस्तेमाल करते हुए आप क्या करो, तीन से पाँच, ती, ती, तीन से पाँच चीज़ें लिखो, बड़े से छोटा है, छोटे से बड़े, जैसे आप चाहो वैसे लिख सकते हो। और ये कहाँ पे पाई जाती है वो भी आपको लिखना है। देखो मैंने बच्चों दो एग्जाम्पल आपको दिए हैं। देखो पहला क्या है, अर्थ, सबसे बड़ी अर्थ है, फिर उससे छोटा देखो उसके अंदर एक ट्री है, ट्री के बाद देखो ट्री पे एक ब्रांच है मतलब शाखा है, और उस पर क्या है बच्चों, लीफ मतलब पत्ती है। ये सब हमें कहाँ पे मिलता है, ये सब हमें सोलार सिस्टम में मिलता है, ठीक है, हमारा जो सौर मंडल है वहाँ पे। देखो आगे क्या है, देखो लैख, लैख मतलब बच्चों मुझे वन लैख होता है वो थाउजेंड, थाउजेंड देखो लैख से छोटा थाउजेंड होता है, थाउजेंड से छोटा हंड्रेड होता है, हंड्रेड से छोटा टेन होता है, टेन से छोटा वन होता है। तो बच्चों ये ऐसे बड़े से छोटा है, और ये हमें कहाँ पे मिलता है, मैथमेटिक्स में, ये मैथ्स है हमारा, ठीक है। ओके बच्चों, तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी मैं आपको अगले वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर दूंगा, ठीक है। तो आप इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लो और लर्न कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए, ठीक है। अभी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.